और नमस्कार, पुनः हमारे साथ बने हुए हैं दिल्ली से पधारे परम पूज्य प्रेम अन्वेषी जी। और हमारा पिछला जो प्रश्न था उसकी कनेक्टिविटी के अंदर ये प्रश्न है कि आपने उसमें कर्म के साथ में भाव की फिर गहराई की बात करी थी कि प्रारंभ भाव से होता है। तो हम पूछना चाहेंगे कि एक अभिभावक और विद्यार्थी के रूप में अपन इस बात को समझते हैं कि हर अभिभावक एक अलग प्रोस्पेक्टिव में होता है और कहीं ना कहीं उसकी भावना अपने बच्चे के प्रति अलग होती है, वो कुछ बनाना चाहता है। ऐसे में कई विद्यार्थी होते हैं तो वो बच्चे के अंदर किस तरह से वो उसका भी अलग अलग करेक्टर होता है, अलग संस्कार लेके आता है हर बच्चा। अब यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट आता है कहीं ना कहीं, या वो वो अभिभावक किस भाव से पढ़ा रहा है, वो शिक्षक किस भाव से शिक्षा दे रहा है, विद्यार्थी किस भाव के लिए आया है। तो ये कुल मिलाकर ये एक इस स्थिति के अंदर क्या इन सभी को, अभिभावकों को, विद्यार्थी को और शिक्षक को, इन तीनों को आप इसमें क्या संदेश देना चाहेंगे, किस तरह तारतम्य बने कि जीवन का निर्माण हो पाए, जीवन अपनी सार्थकता के ऊपर पहुंच पाए, इसके बारे में कुछ मार्गदर्शन चाहूँगा।
भाव भाव के पीछे एक बहुत गहरी कहानी है, उसे समझना बहुत ज़रूरी है। उसे कैसे समझा जाए? आत्मा जो है मन, बुद्धि और अहंकार के साथ कार्य करती है। तो मन जो है वो आपकी पांच इंद्रियों से जुड़ा रहता है, जिसे आप पांचों इंद्रियां स्पर्श कह रहे हैं, टेस्ट कह रहे हैं, हियरिंग कह रहे हैं, लुकिंग, ठीक है, ये पांचों इंद्रियों से जुड़ा होता है। इन पांचों इंद्रियों से डेटाबेस जो है वो मन एकत्र करता है और ब्रेन में रखता है, ब्रेन के एक एक्टिव और पैसिव स्पेस में रखता है, और इसी डेटाबेस से वो विचार बनाता है। और विचार और भाव एक दूसरे के पूरक होते हैं। जब विचार अच्छे आते हैं तो भाव अच्छे होने लगते हैं, और भाव अच्छे हों तो विचार अच्छे होने लगते हैं। तो एक दूसरे के, यदि ये डेटाबेस सुधर जाए, यदि ये डेटाबेस सुधर जाए तो भाव सुधर जाएंगे। तो सबसे पहली चीज ये है कि ये डेटाबेस होता क्या है। तो बच्चा किन लोगों के साथ बैठ रहा है, तो सबसे ज़्यादा समय जो है वो अभिभावक बिता रहे हैं बच्चे के साथ छोटी अवस्था में। उस अवस्था में अभिभावक उसके सामने कैसा व्यवहार कर रहे हैं, उसके साथ कैसा व्यवहार कर रहे हैं, इस पर उसका डेटाबेस डिपेंड करता है। वो क्या सीख रहा है। अभिभावक हैं, अगर वही लड़ रहे हैं, युद्ध चल रहा है, तो बालक क्या सीखेगा? बालक के अंदर डेटाबेस गलत होता चला जाएगा, वो जो इंफॉर्मेशन है वो जो इकट्ठी हो रही है वो गलत होती चली जाएगी। और यदि यदि माता पिता प्रभु भक्ति में हैं, बच्चे की संगत अच्छी है, वो रोज देख रहा है कि उसके माता पिता किस तरह से प्रभु सेवा करते हैं, किस तरह से लोगों की सेवा करते हैं, किस तरह से लोगों की मदद करते हैं, समाज के कार्यों में किस तरह से योगदान देते हैं, तो बहुत कम पॉसिबिलिटीज ऐसी होती हैं कि बच्चा बिगड़ जाए, क्योंकि वो देख रहा है, वो सीख रहा है, उसका डेटाबेस बनता चला जा रहा है। उसका डेटाबेस बन रहा है कि हाँ किस तरीके से मैं मैं भी इसमें योगदान दे सकता हूँ। बच्चे अक्सर वो फॉलो करते हैं जो आप करते हैं, जो आप कहते हैं वो फॉलो नहीं करते, जो आप कह रहे हैं उसे फॉलो नहीं करते। बच्चे वो फॉलो करते हैं जो वो देख रहे हैं आपको करते हुए। तो मेरा मानना ये है कि अभिभावकों को सुधर जाना चाहिए। You should know how to behave with children, how to treat children, how to give them a better database, how to give them the way out direction. तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो सबसे पहले एक शिक्षा लें कि बच्चों के साथ कैसे व्यवहार किया जाए, क्योंकि जो वो व्यवहार कर रहे हैं वो बच्चों का डेटाबेस बनता चलता है, उसी के आधार पर विचार बनेंगे। और फिर ये विचार जो बनते हैं, मन इन्हें बुद्धि को दे देता है, बुद्धि उसे एनालाइज करती है, और बुद्धि एनालाइज करने के बाद निर्णय लेती है और निर्णय को अहंकार को दे देती है। और अहंकार जो होता है वो आपकी पांचों कर्म इंद्रिय, जिनको मोटर ऑर्गन्स बोलते हैं, उनसे जुड़े होते हैं। और फिर आदमी उस पर उपद्रव करने लगता है, क्योंकि वो डिसीजन ऐसा लिया गया। तो भाव जो हैं, अगर भावों पे काम करना है तो सबसे पहले विचारों पर काम करना पड़ेगा। मैं अक्सर लोगों से कहता हूँ कि अगर क्रोध को समझना है तो पहले विचार को समझना पड़ेगा। यदि आपको कोई गालियां दे रहा है और आपके मन में कोई विचार नहीं उठ रहा है तो क्रोध आएगा? मैं आपसे पूछता हूं कि जब हम छोटे हुआ करते थे तो कोई माँ बहन की गालियां देता था तो युद्ध हो जाता था, लड़ाई मारपीट हो जाती थी, खोपड़ी फोड़ के चले आते थे, है ना? यही जब कॉलेज में पहुंचे तो पता चला कि हर दूसरा व्यक्ति माँ बहन की गालियां दे रहा है। अब माँ भी वही है, बहन भी वही है, रिलेशनशिप भी वही है, क्रोध कहाँ गया? क्रोध कहाँ गया? अब तो क्रोध नहीं आता। वो इसलिए नहीं आता क्योंकि आपने उसे एक्सेप्ट करना बंद कर दिया, क्योंकि आपने उसे एक्सेप्ट करना बंद कर दिया। विचार उठने बंद हो गए, आपके अंदर विचार उठने बंद हो गए तो भाव उठने बंद हो गए। तो विचारों को समझना है तो डेटाबेस को समझना पड़ेगा। डेटाबेस को समझना है तो हमारी इंद्रियां जहां से भी इंफॉर्मेशन गैदर करती हैं उसे समझना पड़ेगा। हमें ये समझना पड़ेगा कि हम किन के साथ बैठ रहे हैं, हम क्या देख रहे हैं, हम क्या पढ़ रहे हैं, क्योंकि हमारे विचार उसी से बनते हैं जो हम देखते, सुनते या पढ़ते हैं। महात्मा गांधी भी बोलते थे, बुरा मत सुनो, बुरा मत देखो, बुरा मत कहो। क्यों? क्योंकि आपकी कही गई बुरी बात किसी का डेटाबेस बन जाती है, किसी के मन में रह जाती है और फिर वो उस पर एक्शन लेने लगता है। तो इस बात में बहुत गहराई है। तो यदि भावों पर काम करना है तो आपको विचारों पर काम करना पड़ेगा, डेटाबेस पर काम करना पड़ेगा। और इसकी सबसे सरल विधि है मेडिटेशन और योगा।
बहुत सुंदर। तो ओर से छोर तक, इस ओर से उस ओर तक ले जाने की जो यात्रा है और जो आपने एक के बाद एक प्रश्न खड़े होते हैं जिज्ञासावश, तो विचार से, भाव से, और फिर एक बात और स्वामी जी कह रहे हैं कि अभिभावकों को समझना पड़ेगा, उन्हें सुधरना पड़ेगा। तो मुझे लगता है कि बच्चों में के लिए, भविष्य के लिए, देश के लिए, राष्ट्र के लिए सबसे पहली शुरुआत हमको अपने आप से करनी पड़ेगी, कहीं ना कहीं ये संदेश कहता है। आने वाले प्रश्न के अंदर फिर हम एक बार आ, इस विषय के ऊपर आगे बढ़ेंगे कि अब अभिभावकों को किस तरह से काम करना चाहिए, उनकी पाठशाला आप कैसे लगे, वो कैसे अब पुनः विद्यार्थी बनकर ये सीखें कि उन्होंने कैसे, किस तरह का उन ऐसा कोई कर्म ना हो जाए कि वो गलत डेटाबेस किसी का बन जाए, अकर्म ना हो जाए, बुरा कर्म ना हो जाए। बहुत बहुत धन्यवाद के साथ, आभार के साथ फिर राजा की यात्रा की ओर बढ़ते हैं। बने रहिएगा हमारे साथ, अपने साथ। धन्यवाद।